सो हाई अवरिवन मैं नेम इस खेटेश आयोप आप सब अच्छे होगे जब आप एमेजोन का फेस्ट राउंड यानि की मेरा मतलब ग्रामर राउंड आप क्लीर कर लेते हो तो आपको सेकेंड राउंड देना होता तो उसमें या तो आप या लोगिन नहीं कर पाते हो या रे करें और वीडियो को लाइक करें आप जो पॉसिबल एरर देर स्वाइल लोगिन फो शेकेंड राउंड जैसा कि आप मेरी स्क्रीन प्रोपर आप विजीट कर रही होगे या पर जो एरर है थू साइं या लोगिन अटेम्द फैल एने बल तो साइन पोस्ट फेस्ट साइन पेज टाइप यूर रजिस्टर इमेल आईडी और क्लिक ओन फॉर्गेट पासवर्ड है निकि यहां पे आपको रजिस्टर करना या इमेल आईड डालना है अगर वह नहीं हो पा रहा जैसा कि आप आपने देखा होगा कि ऐसा जब आप कम्प्लेट कर लेते तो आप पैसिक में रीजन है तो वो उसका सॉलूशन मैं बताता हूं आपको क्या करना है ठीक है तो इमेल आईडी क्लिक फॉर्गेट पासवर्ड एट थू लोग इन पेज ठीक है यहां पे ऊपर आप देख रहे हो ना या एक से कि मैं आपको बता देता हूं यहां आप देख रहे है तो यहां पे फॉर्गेट पासवर्ड पे आपको क्लिक करना है ठीक है एक अने उसके बाद जब आप फॉर्गेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे एड थू लोग इन पेज अगहें टाइप your registered email id click continue उसके बाद आपकी फिर email id मांगेगा एंड उसके बाद आपको continue करना बता है ठीक है option receive the reset password mail फिर आपको mail पर जाना है वापे जिस mail पर आपने apply किया था यह login किया था फिर forget password पर जब mail mention कि रही थी तो उसी email पर आपको जाना है वापे आपको mail receive होईगा and check the inbox spend for the link follow by information reset the password mobile number followed by 123 जो भी आपका है click send passport and जब आपका जब आपका जब लिंक के थूँ पासपर आपको reset करना है जो set करते है वो password आपको याद रखना है जो आपको आपको आने वाले ठीक है तो और उसके बाद जब आपको लगा देना in case after registers you are enabled process further there any error while logging उसके बाद भी अगर आपका कोई error है like आपने जो मैंने बताया कि आपने यह जो सारा सब कुछ कर लिया forget पर click कर लिया जहां पर mail आए वहां पर password बदल दिया like reset करके तो again आपको वो problem हो रही तो उस case में आपको करना है कि forget password after entering your email address you can click on continue so आप यहां पर register कर सकते हैं ठीक है and post that will be directly sign it where you should click continue without document जब आपका I think जब यह ऐसा कर लेंगे तो आपका login हो जाएगा okay जब आप forget password करेंगे and password reset करेंगे and link आएगे जब reset कर देंगे तो आपका successful login हो जाएगा and just see login हो जाएगा okay तो आपको यहां पर करना क्या है position second down click menu button यहां पर कुछ इस प्रकात का आजाएगा ठीक है so fast visual customer support and यहां पर जब देख रहे हो न यहां तो यहां पर menu button पर आपको click करना है ठीक है and उसके बाद में आपको job I have applied पर click करना आप यह option आ रहा है na job I applied जब आप जब आप जब आप्लाइट कर ली आपने तो आप यहां पर ही आएगा job I have applied to so आप यह देख एक information भी है ठीक है and then यहां पर आप click करेंगे और उसके बाद में continue apply today तो आप पर continue apply today करेंगे ठीक है and after that यहां पर take assessment जहां पर आपका पहला तो contact information मांगा जाएगा यहां पर ठीक है जैसे कि मैसी कि यहां पर देना होता है जहां पर contact information की में बात करूं okay and okay then यहां पर general question रहेगा general question tell me about industry यह नॉर्मल है फिर यहां पर आता है assessment तो आप आपको अभी करना क्या है टेक assessment पर click करना है यहां पर ना tech assessment पर click करेंगे जब आप so my friends जब आप यहां पर click कर लेंगे like tech assessment के लिए तो आपकी assessment के लिए शुरू हो जाएगा तो post assessment complexity and currently click continue option and page will be read directly each signature तो उसके बाद में जब आप continue click करेंगे तो आपको each signature मांगा जाएगा आपका full name डालना है then scroll down and submit your application and wait further update okay so यहां पर full name डालना है जैसे कि आप मेरी screen पर देख रहे हैं और full name डालने के बाद submit your application okay इतना आपको करना है and then और उसके बाद में जब भी जो भी सारकीप सुनाते हैं जो मैंने verbal के लिए जो test बताया ही है तो वो आपको deny and थोड़ी सी normal checking होगी like आपका computer proper voice काम कर रहा है नहीं तो उसके बाद आपका test शुरू हो जागा in case अगर आपका like जब आप login कर लेते हैं तो आपको zero jobs found जो आप जोब अपले किया हैं वो आपको job नहीं मिलते हैं तो उसका solution में आपको बताता हूँ ठीक है उस case में आपको क्या करना है उस case में आपको करना है search bar में क्लिक करना है you can यह देख रहे हैं आप search bar में okay search bar में आपको क्लिक करके यहां पे क्लिक करेंगे तो आपके customer service पे आपको टिक लगाना यहां ठीक है and then आपकी country को इंडिया क्लिक करना है और state यह सबको शोड़ देना and आप महाँ पे find the job only क्या करना search पे क्लिक करना है customer service यह आपने इस दोनों में से like जाजा तर customer service के लिए apply करते है तो आप पे क्लिक करेंगे and then इंडिया के लिए select करेंगे and state city को शोड़ देंगे और इसके बाद find the job okay इतना कुछ करने के बाद apply पे क्लिक करना है और ठीक जब apply पे क्लिक करते है I accept and continue so in error continue post following above process then click menu option to add and right hand side and corner check language option language select is English UK click drop down and select English US the language and continue with above process so my dear friends यहाँ पे अगर आप जब आप सर्स बाहर में सर्स करते है तो भी आप अगर आपको नहीं डूंट बाते है तो उस case में आपको करना गया है कि आपको जब आपका जो लेंग्वेज बाहर में जाओगे तो आपको यह English UK की जगह English UK की जगह जैसे की Home पे जाएंगे तो यहाँ पे एक तो लेखा जब आप अप अप्लाई के लिए डूंटोगे तो आप जो आप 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 अप अप्लाई पे पे जब आप लेंग्वेज पे जाओगे तो आप पे जिख जाएंगा English UK है कि आपका जो Select करी रखी है तो वो लेंग्वेज तो आपको US पे क्लिक करना जब आप US पे क्लिक नहीं करोगे तब तक आपको जो अपनी इंडिया लोकेशन की जॉब हो आप तब तक सर्षबार में नहीं मिलेंगी ठीक है आपको इसमें find job and apply कर देना है ठीक है Add contact information page addressing preference for numbers, national ID and what date invalid है वता है तो उस case में यहाँ पे mobile numbers preference डालना है and mobile number जैसे कि यहाँ पे country code 91 है और mobile number national ID card डाल नहीं है तो यहाँ पे कुछ date of birth जैसी कोई problem I think नहीं होनी सही है जापे आप अच्छे से proper डाल सकते है और okay, so यह कुछ खास नहीं है शुरुआत में ही होता है आपका कोई side थोड़ा problem झालो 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 झालो